Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स ये देखिए, आज ये बहुत ही प्यारा cushion cover मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स देखने में थोड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन यकीन मानिए बहुत ज़्यादा आसान है ये बनाने में। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि एक बहुत ही छोटी सी ट्रिक है इसके अंदर। अगर आप उस ट्रिक को नहीं लगाएंगे तो आपका ये cushion cover ठीक नहीं बनेगा। तो अगर आप इस तरह का cushion cover बनाना चाहती हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, टू प्लाई की ये ऊन है, नॉर्मल अच्छी वाली ऊन मैंने इसके लिए ली है, और एक कटर, और ये दस नंबर का क्रोशिया हुक है जो मैं इसकी बुनाई के लिए लेने वाली हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक मैजिकल रिंग बनाएंगे। तो ऊन के सिरे को इस तरह से पकड़ लेंगे और अपनी फिंगर्स की बैक साइड पर हम एक एक्स बनाएंगे इस तरीके से। ठीक है, अभी ये नीचे वाला धागा क्रोशिया से ऊपर उठाएंगे और पीछे वाला धागा आगे की तरफ हम लेकर आ जाएंगे। तो एक लूप हमारे क्रोशे में आ जाएगा और नीचे हमारा ये मैजिकल रिंग बनकर रेडी हो गया है। इस तरीके से इसको पकड़ लेंगे। अब एक चेन हम बनाएंगे। अब रिंग में क्रोशिया डालेंगे, उनको आगे लाएंगे और ये दो लूप्स हैं क्रोशे में, दोनों में से हम ऊन निकाल देंगे। फिर से रिंग में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे और दोनों लूप्स में से हम क्रोशिया निकाल देंगे। तो ये सिंगल क्रोशिया स्टिच बनता है। तो आठ सिंगल क्रोशिया स्टिच हमें बनाने हैं। ये देखिए आठ सिंगल क्रोशिया स्टिच हमारे हो गए हैं। अब ये जो धागा है हमारा, इसको हम खींचकर टाइट कर देंगे। और जो सबसे पहला वाला सिंगल क्रोशिया स्टिच हमने बनाया था उसकी चेन में, ये देखिए ये हमारी पहली चेन है, इसमें हम क्रोशिया डालेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे हम। फर्स्ट रो कंप्लीट। ठीक है, तो ये एक रिंग हमारे पास बनकर रेडी हो गया है। अब तीन चेन हमें बनानी है, एक दो तीन, और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएगा। अब यार्न ओवर करेंगे, इस धागे को साथ में रखेंगे और ये जो आगे वाली हमारी चेन है सिंगल क्रोशिया स्टिच की, इसमें हम क्रोशिया डालेंगे और ये धागे को क्रोशिया के ऊपर ही रखेंगे और ऊन को आगे लेकर आएंगे। तीन लूप्स हमारे क्रोशिया में हो जाएंगे। तो पहले दो लूप्स में से निकालेंगे और फिर दो लूप्स में से निकाल देंगे, तो ये एक डबल क्रोशिया बनता है। दो डबल क्रोशिया हमने बना लिए। अब हम पांच चेन बनाएंगे। तीन चेन को मिलाकर दो डबल क्रोशिया हमारे हो गए। उसके बाद में हमने पांच चेन बनाई हैं। यार्न ओवर करेंगे और आगे वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे, धागे को भी क्रोशिया के ऊपर ही रखेंगे। पहले दो लूप्स में से निकालेंगे, फिर दो लूप्स में से निकालेंगे, तो ये डबल क्रोशिया हो गया। अब यार्न ओवर करेंगे और आगे वाली चेन में फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, अब फिर से पांच चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और आगे वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
यार्न ओवर करेंगे। अब आगे वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। ये फिर से दो हो गए, तो दो दो डबल क्रोशिया तीन बार हमने बनाए हैं, पाँच पाँच चेन बनाई हैं दो बार। अब फिर से हम पाँच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, यार्न ओवर करेंगे और आगे वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो फर्स्ट रो में हमने आठ सिंगल क्रोशिया बनाए थे और सेकंड रो में हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाए हैं पाँच पाँच चेन स्पेस के साथ चार बार। अब हम फिर से पाँच चेन बनाएंगे और सेकंड रो में आखिरी बार हम ये पाँच चेन बना रहे हैं। और पहले स्टार्टिंग में जो हमने तीन चेन बनाई थी एक डबल क्रोशिया वाली, इसकी तीसरी चेन में हम एक स्लिप स्टिच कर देंगे और सेकंड रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अब एक चेन हम बनाएंगे और ये जो ऊन है हमारी इसको कट कर देंगे। अब इस चेन को ऊपर की तरफ खींच लेंगे और इस धागे को टाइट कर देंगे तो ये हमारी एक नोट यहाँ पर लग जाएगी, ठीक है। ये इस तरीके से ये देखिए आठ चेन के ऊपर हमने दो दो डबल क्रोशिया चार बार बनाए हैं। अभी धागा जो है हमारा जो रिंग के ऊपर हम चला रहे थे डबल क्रोशिया के साथ में, इसको हम यहाँ से कट कर देंगे तो ये एक धागा हमारे यहाँ पर हाइड हो गया है और इस तरीके से एक स्क्वायर हमारे पास ये बन गया है। अभी देखिए ये तीन चेन के ऊपर हमारा धागा आ रहा है, ये तीन चेन है एक डबल क्रोशिया की गिनती वाली जो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में बनाई थी, उसके बाद ये डबल क्रोशिया है। तो इस डबल क्रोशिया के नीचे हम क्रोशिया डालेंगे और अपनी ऊन को आगे लेकर आएंगे। ये हो गई। अब यहाँ से हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की गिनती में आएगी। अब यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए नीचे वाला धागा है ये हमारा जो हमने अभी जॉइन किया है, इसको हम साथ में ही रखेंगे और एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। ये दो हो गए। अब यार्न ओवर करेंगे और एक और हम यही डबल क्रोशिया के नीचे क्रोशिया डालकर बनाएंगे। तो ये तीन डबल क्रोशिया हो गए। तो इस तरीके से इस डबल क्रोशिया के ऊपर हमें छः डबल क्रोशिया बना लेने हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कोई भी सवाल आपके मन में आता है तो आप मुझसे कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी, तो कमेंट ज़रूर करें। ये छः डबल क्रोशिया हमारे बन गए हैं। अब ये वाला जो धागा है हमारा जो हमने अभी जॉइन किया था और जिसको हमने हाइड भी कर दिया है डबल क्रोशिया के अंदर, इसको हम कट कर देंगे। अब ये देखिए डबल क्रोशिया के ऊपर हमने छः डबल क्रोशिया बनाए हैं। अब इसके इधर वाली साइड पर ये जो तीन चेन है जो एक डबल क्रोशिया की गिनती में हमने ली थी, इसके नीचे से हम क्रोशिया डालेंगे, ठीक है। और अब हम यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से इसके नीचे क्रोशिया डालेंगे और एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे हमने इधर छः डबल क्रोशिया बनाए हैं, ऐसे ही हमें यहाँ पर भी छः डबल क्रोशिया बनाने हैं।
ये चार हो गए, पाँच और एक और बनाएंगे तो ये छः डबल क्रोशे हमारे बन गए। अब आप देखिए यार्न ओवर करेंगे हम यहाँ से, इस तरीके से ये दिखाई देगा। ये डबल क्रोशे के ऊपर बनाए हैं और ये तीन चेन के ऊपर बनाए हैं। अभी इसके आगे हमारी ये पांच चेन बनी हुई हैं, ये देखिए इस तरह से आपको क्लियरली नज़र आएगा। अब ये पांच चेन जो है इसके ऊपर हम डायरेक्ट यहाँ से डबल क्रोशे बनाना स्टार्ट करेंगे। ये जो धागा है हमारे इसको साथ में ही रखेंगे। जो धागा नोट लगाकर कट कर दिया था वो वाला धागा है ये। तो ये एक डबल क्रोशिया हो गया, ये दो हो गए, ये तीन हो गए, चार, पाँच, एक और बनाएंगे तो छः डबल क्रोशे हमें यहाँ पर बनाने हैं। अब इसके बाद में हमें दो चेन बनानी है। अब फिर से हम यहाँ पर छः डबल क्रोशे इसके आगे बनाएंगे। ठीक है, अभी पाँच चेन के ऊपर ही हम चल रहे हैं। तो छः डबल क्रोशे और दो चेन हमने बना दी हैं, छः डबल क्रोशे और इस चेन के ऊपर हम बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अब जो मैं आपको बताने वाली हूँ ध्यान से सुनिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा वीडियो को। पांच चेन के ऊपर हमने छः डबल क्रोशे, दो चेन और छः डबल क्रोशे बना दिए हैं। अब इसके आगे देखिए दो डबल क्रोशे फिर से हमारे आ गए हैं। तो इसके ऊपर हमें ऐसे ही वर्क करना है जैसे मैंने आपको पीछे करके दिखाया था। ये जो धागा है इसको हम यहाँ से कट कर देंगे जो हमने डबल क्रोशे के अंदर हाइड किया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से ये दिखाई देगा। तो एक कोना हमने रेडी कर लिया है। ये हमने छः छः डबल क्रोशे बनाए थे दो डबल क्रोशे के ऊपर। उसके बाद में हमने छः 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 डबल क्रोशे बनाए हैं दो चेन स्पेस के साथ। अब ये दो डबल क्रोशे हमारे आ गए हैं। इसके ऊपर फिर से हमें छः डबल क्रोशे बनाने हैं। पहले हम लेफ़्ट साइड वाला डबल क्रोशे लेंगे। ये देखिए लेफ़्ट साइड वाला है, इसके नीचे से हम क्रोशे डालकर छः डबल क्रोशे इसके ऊपर बनाएंगे। ये देखिए इसके ऊपर हम छः डबल क्रोशे पहले बना लेंगे लेफ़्ट वाले डबल क्रोशे के ऊपर, फिर डायरेक्ट वाले राइट वाले डबल क्रोशे के ऊपर हम छः डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर ये पाँच चेन है, इसके ऊपर हम छः डबल क्रोशे बनाएंगे, दो चेन बनाएंगे और फिर से छः डबल क्रोशे बनाएंगे। तो दूसरा कोना हमारा बन जाएगा। लेकिन आप ये नहीं समझिएगा यहाँ पर कि आपको ये समझ में आ गया है कि ये कैसे बनाना है। इसमें अभी भी जो ट्रिक मैंने बताई है वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगी, जिसके साथ हमें इसको फिनिश करना है, नहीं तो हमारा जो मोटिव है ये गलत हो जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। तो देखिए एक कोना मैंने आपको जिस तरीके से बनाकर दिखाया है, बाकी के तीन कोने भी हमें सेम ऐसे ही बनाने हैं। पहले ही जो दो डबल क्रोशे हैं हमारे, इनके ऊपर हम छः छः डबल क्रोशे बनाएंगे, छः इधर और छः इधर। उसके बाद में हमारी पाँच चेन है, इसके ऊपर हम छः डबल क्रोशे, दो चेन और छः डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर से दो दो डबल क्रोशे के ऊपर हम छः छः डबल क्रोशे बनाएंगे।
और फिर से पाँच चेन के ऊपर छः डबल क्रोशे, दो चेन और छः डबल क्रोशे बना लेंगे। इसी तरीके से चारों कोने हमें अपने कंप्लीट कर लेने हैं। उसके बाद फिर हम इसको फिनिश करेंगे। तो आई होप मैं आपको समझा पाई हूँ कि ये किस तरीके से बनेगा। ये देखिए, चारों कोने मैंने अपने कंप्लीट कर लिए हैं और इस तरीके से ये दिखाई देगा, ठीक है। ये चौथी बारी में छः डबल क्रोशे, दो चेन और छः डबल क्रोशे मैंने यहाँ पर बनाए हुए हैं। अब हम यहाँ पर एक स्लीव स्टिच करेंगे, लेकिन हम कैसे करेंगे ये देखिए, यहाँ पर ये बीच में यहाँ पर एक गैप दिखाई देगा, इसमें क्रोशिया हमें डालना है। और ये जो तीन चेन हमने स्टार्टिंग में बनाई थी यहाँ पर, इस तीन चेन की तीसरी वाली चेन में, टॉप चेन में हम क्रोशिया डालेंगे। और ये देखिए इस तरीके से हम इसको पीछे की तरफ वापस ले जाएंगे जहाँ से हमने क्रोशिया डाला है वहीं पर, ठीक है। अगर आप इस तरीके से इसको नहीं करेंगे तो आपका ये मोटिफ गलत हो जाएगा। अगर आपने डायरेक्ट ऊपर की तरफ से लेकर स्लिप स्टिच कर दिया तो आपके मोटिफ की फिनिशिंग नहीं आएगी। आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमें स्लिप स्टिच करना है, एक चेन हम बनाएंगे और इस धागे को कट कर देंगे और इसको टाइट कर देंगे, ठीक है। अब ये एक ही धागा हमारे पास बचा हुआ है, बाकी के धागे हमने हैंड टू हैंड हाइड कर दिए हैं, तीन धागे और थे। अब इसको हम इस तरीके से चार पांच डबल क्रोशे के अंदर एक साथ क्रोशे डालेंगे और ये धागा इसके अंदर हम ले जाएंगे तो ये धागा हमारा यहीं पर छुप जाएगा और बहुत ही क्लियर, बहुत ही क्लीन हमारा ये मोटिफ बनकर यहाँ पर रेडी हो गया है। इसको हम कट कर देंगे। ये देखिए ये इसकी रॉन्ग साइड है, एक भी धागा कोई कुछ नहीं है यहाँ पर, और ये इसकी राइट साइड है, ठीक है। फ्रेंड्स इस तरीके का एक आठ पत्ती वाला फूल भी मैंने अपने चैनल पर बनाकर बताया था अभी फ़िलहाल में ही। आप अगर चाहें तो इस तरह के pillow cover पर वो फूल भी बनाकर लगा सकते हैं। चारों तरफ आप इस तरीके के मोटिफ बना लीजिए और बीच में आप वो फूल लगा लीजिए तो भी cushion cover बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए इस तरीके से मोटिफ हमें बनाने हैं, ठीक है। कितने बनाने हैं ये मैं भी आपको आगे बताऊंगी, अभी मैं आपको इनको जोड़ना बता रही हूँ कि कैसे इसको जोड़ना है। ये देखिए एक मोटिफ मैंने और यहाँ पर रेडी किया हुआ है। तो ये देखिए दो दो डबल क्रोशे के ऊपर जो काम हम करते हैं वो हमने यहाँ पर कर लिया है, ठीक है, ये वाला। और उसके बाद में जो पांच चेन के ऊपर हम छः डबल क्रोशे बनाते हैं वो छः डबल क्रोशे मैंने बना लिए हैं। अब इसके आगे जो दो चेन हम बनाते हैं उसमें से हमें सिर्फ एक चेन यहाँ पर बनानी है। और ये देखिए एक मोटिफ हम लेंगे और उसके अंदर इस तरीके से क्रोशे डालेंगे और ऊन को ऊपर लेकर आएंगे और एक स्लिप स्टिच हम यहाँ पर करेंगे, ठीक है। अब एक चेन बनाएंगे यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए पांच चेन है ये हमारी, इसमें हमने छः डबल क्रोशे बना लिए हैं, छः डबल क्रोशे और हम इसके ऊपर बनाएंगे। तो सबसे पहले हम तीन मोटिफ कंप्लीट बनाएंगे, उसके बाद में इस तरीके से एक मोटिफ बनाते हुए दो मोटिफ हम साथ में इसके जोड़ लेंगे, तो ये तीन हमारे एक साथ जुड़ जाएंगे। उसके बाद में एक मोटिफ जो हमारा कंप्लीट बचा हुआ है उसको भी हम सेम इसी तरीके से एक मोटिफ और बनाना स्टार्ट करेंगे और इसके बराबर में एक साइड पे तीन मोटिफ रखकर और दूसरी साइड पे एक मोटिफ रखकर पांच मोटिफ एक जगह हम जोड़ लेंगे। ये छः डबल क्रोशे हो गए। अभी जो धागा है इसको हम कट कर देंगे। तो ये देखिए एक कॉर्नर हमारा जुड़ गया है यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर दो दो डबल क्रोशे हमारे बने हुए हैं, इनके ऊपर दोनों के ऊपर हम छः छः डबल क्रोशे अपने बना लेंगे, ठीक है। तो ये छः छः डबल क्रोशे बनाकर फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बारह डबल क्रोशे मैंने अपने बना लिए हैं, दोनों डबल क्रोशे के ऊपर छः छः, ठीक है। अभी पाँच चेन फिर से हमारी आ गई हैं, तो इनके ऊपर पहले मैं छः डबल क्रोशे अपने बना लूँगी। ये देखिए छः डबल क्रोशे मेरे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। अब एक चेन हम बनाएंगे और इस तरीके से आप इसको रखिएगा और देखिएगा, ठीक है। कोने से कोना मिलाकर हम इसको रखेंगे और ऊपर वाला जो हमारा कोना है क्रोशिया डालेंगे इस तरीके से, ठीक है। और उनको ऊपर लेकर आएंगे और एक स्लिप स्टिच हम यहाँ पर करेंगे। स्लिप स्टिच के साथ ही हमें इसको जॉइंट करना है, ठीक है। तो ये दो कोने हमारे यहाँ पर जुड़ गए हैं। अब यार्न ओवर करेंगे, एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और जो पांच चेन है हमारी इसके ऊपर छः डबल क्रोशिया जो हमारे बचे हुए हैं उनको हम बना लेंगे। तो दो कोने हमने दूसरे वाले मोटिफ के दो कोनों के साथ जोड़ दिए हैं। अभी इसके आगे का काम हम कर लेंगे और जो हमारा तीसरा वाला कोना है वहाँ तक हम अपना काम करेंगे, ठीक है। ये छः डबल क्रोशिया हमारे बन गए हैं। अब ये देखिए इसके आगे दो डबल क्रोशिया हमारे बने हुए हैं, इसके ऊपर हम छः छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद में पांच चेन है हमारी, उसके ऊपर हम छः डबल क्रोशिया और एक चेन बना लेंगे और इस तरीके से तीसरा मोटिफ रखेंगे, ठीक है। उसको हम इसमें जॉइंट करेंगे तीसरे कोने के साथ। उसके बाद में अपनी ये वाली साइड कंप्लीट कर लेंगे और ये चौथे कोने पर आ जाएंगे और चौथा कोना भी हम अपना इसी तरीके से जोड़ लेंगे। तो हमारे पास एक पट्टी बनकर रेडी हो जाएगी। तो पांच पीस हमें इस पट्टी में जोड़ने हैं, ठीक है। इसी तरीके से पांच पीस हम जोड़ लेंगे तो हमारी cushion cover की चौड़ाई जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो ये काम अपना पूरा मैं फिनिश कर लेती हूँ, पांच पट्टियाँ मैं जोड़ लूँगी और बाकी पीस भी जोड़कर मैं भी आपको दिखाती हूँ, ठीक है।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पर अपने पीस जोड़ लिए हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पाँच करके मैंने ये तीन बार जोड़े हैं, ठीक है। तो ऊपर की तरफ हमें इनको किस तरीके से जोड़ना है ये भी मैं आपको दिखाती हूँ, तो ध्यान से देखिएगा। ये देखिए एक पीस मैंने और रेडी किया है जिसमें मैंने ये दो डबल क्रोशे के ऊपर छः छः डबल क्रोशे बना लिए हैं और उसके आगे छः डबल क्रोशे और मैंने बनाए हैं। अभी देखिए इसको रखना किस तरीके से है, ये देखिए इस तरीके से इसको हम रखेंगे। पहला कोना हम पहला कोने से मिलाएंगे नीचे वाले, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद में अपना आगे का काम करेंगे और दूसरा कोना दूसरे कोने से मिला लेंगे। उसके बाद ऊपर इसको चलाएंगे और उधर की तरफ ले जाएंगे और यहाँ ला के हम अपना काम फिनिश करेंगे। इसके बाद में एक मोटिफ और हम इतना ही बनाएंगे सेम और उसको इसी तरीके से रखेंगे, ठीक है। और पहले कोने से पहला मिलाकर हम यहाँ पर जोड़ेंगे। मैं अभी आपको जोड़ना बताऊंगी किस तरीके से जोड़ना है। फिर दूसरा कोना बनाएंगे और हम यहाँ पर उसको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। फिर उसको ऊपर की तरफ ले जाएंगे और तीसरा कोना बनाएंगे, फिर चौथा कोना बनाएंगे और बीच में लाकर अपना काम हम पूरा फिनिश कर देंगे, ठीक है। तो इधर वाले कोने के साथ हम अपना चौथा कोना जोड़ेंगे ऊपर वाला, ठीक है, और यहाँ पर लाकर हम अपना काम फिनिश करेंगे। तो I hope मैं आपको ठीक से समझा पा रही हूँ। तो इसी तरीके से एक एक मोटिफ हम बनाएंगे और उसे हैंड टू हैंड हम जॉइंट करते चले जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से हमें इनको जोड़ना है, तभी ये बिल्कुल परफेक्ट जुड़ेंगे। एक साथ हमें सारे बनाकर नहीं रखने हैं, नहीं तो ये जॉइंट नहीं होंगे, ठीक है। तो अभी मैं इनको आपको जोड़कर बताती हूँ। ये देखिए इस तरीके से रखकर हम ये पहला कोना अपना पकड़ेंगे और इसमें क्रोशिया डालकर एक स्लिप स्टिच हम यहाँ पर कर लेंगे। तो ये पहला कोना हमारे यहाँ पर जॉइंट हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद में एक चेन और हम बनाते हैं, वो चेन हम यहाँ पर नहीं बनाएंगे। जो हमने पांच पहली वाली पट्टी जोड़ी थी सिर्फ उसी में वो चेन बनानी थी हमें, दो चेन यहाँ पर नहीं बनानी है। यहाँ पर हम डायरेक्ट छः डबल क्रोशे अपने बना लेंगे। अब इसके आगे दो डबल क्रोशे हमारे आ गए हैं। इन दोनों डबल क्रोशे के ऊपर हम छः छः डबल क्रोशे बनाएंगे और उसके आगे पाँच चेन के ऊपर हम छः डबल क्रोशे बना लेंगे, ठीक है। ये देखिए छः डबल क्रोशे हमने अपने बना लिए हैं। अब ये देखिए बीच में हम इसको कैसे ज्वाइन करेंगे, इस तरीके से रखेंगे हम इसको। और ये जो हमारा ये यहाँ पर एक जॉइंट हुआ हुआ है, इसमें हम देखिए यहाँ पर क्रोशिया डालेंगे, ठीक है, बीच में, और एक स्लिप स्टिच हम करेंगे। अब यहाँ पर डायरेक्ट हम यार्न ओवर करेंगे और फिर से अपने आगे के छः डबल क्रोशे बना लेंगे और दो डबल क्रोशे के ऊपर छः छः डबल क्रोशे बनाएंगे और तीसरे वाले कोने के छः डबल क्रोशे बना लेंगे, ठीक है। इसी तरीके से पूरा रो अपना ये हम कंप्लीट कर लेंगे और इसको फिनिश कर देंगे, जैसे कि मैंने आपको फिनिश करना बताया था, ठीक है। ये देखिए पूरा पीस हमने जोड़ लिया है। अब इसके बाद में हमने आगे का एक और पीस बनाया हुआ है, तो इस पीस को भी हम ऐसे ही रखेंगे कोने से कोना मिलाकर और यहाँ पर हम इसका कोना जॉइंट करेंगे इसी तरीके से और फिर इधर लेकर जाएंगे, यहाँ पर कोना जॉइंट करेंगे, ऊपर लाएंगे, तीसरा कोना बनाएंगे और फिर यहाँ पर चौथा कोना जॉइंट करेंगे। फिर यहाँ बीच में लाकर हम अपना काम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो I hope मैं आपको समझा पाई हूँ। सारे एक एक करके हम इसी तरीके से बनाते जाएंगे और इनको हम सारे जोड़ते चले जाएंगे। अब अगर आप सिर्फ फ्रंट पर इस डिज़ाइन को बनाना चाहते हैं तो आपको 25 पीस एक साथ जोड़ने हैं। ये देखिए यहाँ पर हम इस क्रोशे को डालेंगे, जैसे मैंने अभी आपको बताया था ऐसे ही हम एक चेन बनाकर यहाँ से इस क्रोशे को डालेंगे और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, अगर आपको सिर्फ फ्रंट पर ये पीस बनाना है कुशन के एक तरफ तो आपको 25 पीस एक साथ जोड़ने हैं, ठीक है। 5 पीस की एक पट्टी बना लेनी है, उसके बाद में उसके आगे हम इसी तरीके से जोड़ते चले जाएंगे। 5 बार हम अपनी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। और अगर आपको आगे पीछे दोनों तरफ से ये एक सा बनाना है तो आपको 50 पीस की एक पूरी चौड़ी पट्टी बना लेनी है, ठीक है, जिसकी चौड़ाई में हम 5 पीस जोड़ेंगे और उसके बाद में 10 लाइन हमें उसकी रिपीट करनी है, ठीक है। तो 50 पीस जुड़ जाएंगे, जिसमें से 25 आगे की तरफ और 25 पीछे की तरफ आ जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में आप इसको सिंपली चारों तरफ से सिलाई लगाकर इस तरीके से कंप्लीट कर लीजिएगा। और अगर आप चाहें तो बैक साइड इसकी प्लेन डबल क्रोशिया के साथ भी बना सकती हैं। तो I hope आपको मेरी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो में जो भी कमी आपको लगती है वॉइस में या वीडियो क्वालिटी में, तो ज़रूर कमेंट करके आप मुझे बताइएगा। मैं और अपनी वीडियो को इम्प्रूव करने की पूरी कोशिश करूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये pillow cover पसंद आया है तो वीडियो को तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका लाइक करना मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ब्यूटीफुल चीज़ें मैं आने वाले टाइम में भी आपके लिए लेकर आ सकूँ। बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, उसी से मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती हैं। तो आज के लिए इतना ही।